हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त PUSHPENDRA SINGH। आज की वीडियो में यहाँ पर हम बात करेंगे Token2049 के दुबई इवेंट के बारे में। वहां का आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्योंकि आने वाले टाइम के अंदर बहुत कुछ, क्योंकि जो ग्राउंड लेवल के ऊपर चीजें देखने को मिलती हैं, सोशल मीडिया के ऊपर चीजें देखने को मिलती हैं, दोनों में जमीन आसमान का फर्क होता है। रील और रियलिटी में फर्क होता है, बस सिंपल ये समझ लो। तो यहां पर मैं पहुंचा दुबई के अंदर इलेवेंथ ऑफ अप्रैल को। मार्केट के अंदर मेरा प्लान था कि भाई हाँ, मैं कुछ दिन पहले जाऊं और जा जाके वहां पर जो लोग पहले आए हैं उनसे मिल सकूं, या ऐसा ना हो इवेंट के टाइम पर अपनी शॉपिंग, इवेंट से पहले इवेंट के टाइम पर कुछ और, वो जितने भी चीज़ें करनी है मुझे इवेंट से पहले वाली, वो पहले ही ख़त्म कर लूँ दो दिन के अंदर। तो काफ़ी अच्छा स्टार्टिंग के अंदर अपना एक्सपीरियंस रहा। लेकिन 15-16 के अंदर यहाँ पर थोड़ा सा रेनिंग वाला माहौल हो गया और फ्लड की सिचुएशन आ गई। यहाँ पर काफ़ी सारी मार्केट के अंदर कार्स डैमेज हुई हैं, बहुत सारी चीज़ें हुई यहाँ पर, और काफ़ी लोगों ने होप छोड़ दिया। काफ़ी सारे जो इवेंट 15 और 16 को होने वाले थे वो पोस्टपोन्ड हो गए 19 को, और 19 वाले जो ऑलरेडी थे वो तो थे ही वहाँ पर, 17 वाले भी पोस्टपोन्ड 19 को हो गए, क्योंकि यहाँ पर टैक्सी नहीं मिल रही थी। यहाँ पर कोई पर्सनल व्हीकल भी आप जब भी यूज करोगे जब आपका ऑब्वियसली क्या कि पानी से वो निकलेगा, तो कोई भी मेट्रो यहाँ पर बंद, दो दिन तीन दिन यहाँ पर कम्प्लीटली मेट्रो बंद रही। बहुत सारी सिचुएशन थी। लेकिन दुबई के अंदर ये है कि आप वॉक करके भी जा सकते हो अगर इवेंट नियर बाई है। काफ़ी सारे इवेंट्स के अंदर जो वहाँ पर चल रहे थे उनके अंदर वॉक करके भी गए हम, और बहुत आपने देखा होगा बड़े-बड़े पानी के अंदर शूज लेके जा रहा हूँ मैं या और भी लोग, तो जिनको इवेंट अटेंड करने थे उन्होंने किए। साथ ही साथ 18 और 19 के अंदर जो हमारा मेजर इवेंट था उसके अंदर लगभग सिचुएशन नॉर्मल हो गई और लगभग काफ़ी सारे लोग वहाँ पर पहुँचे। बहुत सारे इन्फ्लुएंसर से मिलना हुआ, बहुत सारे वीसीज से मिलना हुआ, बहुत सारे प्रोजेक्ट फाउंडर से मिलना हुआ, बहुत सारे प्रोजेक्ट सीईओ से मिलना हुआ। तो बहुत सारे जो ब्लॉकचेन के अंदर कुछ ना कुछ डेवलपमेंट कर रहे हैं, कोई वेब थ्री से लेके कुछ बना रहा है, कोई यहाँ पर मेटावर्स से लेके कुछ बना रहा है, कोई एआई से लेके कुछ बना रहा है, कोई आरडब्ल्यू प्रोजेक्ट लेके आ रहा है। लेकिन जो मुझे एक चीज़ कॉमन यहाँ पर देखने को मिली वो थी, अब यहाँ पर जो आने वाले टाइम के अंदर ऑल्ट कॉइन है, ऑल्ट कॉइन की भरमार होने वाली है। इतने सारे कॉइन अगर मार्केट के अंदर आ जाएंगे तो पुराने ऑल्ट कॉइन में पैसा कहाँ से जाएगा। ये अभी तक मैं शेयर कर रहा हूँ जस्ट एक भाई हम कैसे पहुंचे, कैसे सारी चीजें, लेकिन मैं अब बात, बात करता हूँ यहाँ पर मेन मुद्दे की। क्योंकि जब मैं लास्ट टाइम सिंगापुर गया था, सिंगापुर 2049 इवेंट के अंदर, उससे पहले दुबई, उससे सॉरी उससे पहले वाले सिंगापुर इवेंट के अंदर, तो जब भी मैं जाता हूँ इवेंट के अंदर बहुत ग्राउंड लेवल की चीजें निकाल के लाता हूँ और आपको बहुत सारी चीजें एक इनसाइड आपको देता हूँ।
Token 2049 Singapore event के बाद में मैंने आपको 2-3 कॉइन को एग्जिट करने के लिए बोला था, क्लियर कट बोला था, बोला मैं भाई मैं एग्जिट कर रहा हूँ इनसे। काफ़ी लोगों ने बोला नहीं भाई इस कॉइन से इनकी पर्सनल दुश्मनी, काफ़ी लोगों के कमेंट आए भाई इस कॉइन से आपको प्रमोशन नहीं मिला, और इतना बड़ा फंडामेंटल कॉइन पहली बात तो कोई किसी को कोई प्रमोशन देता ही नहीं है। अब बहुत सारी नेगेटिव चीज़ देखने को मिली, काफ़ी लोगों ने और बाइंग करी और एवरेजिंग करी, और आज ऐसे कॉइन्स की, क्योंकि ये सबको पता है, जो मेरा पुराना फॉलोवर है उसको सबको पता है मैं कौन-कौन से प्रोजेक्ट्स की बात कर रहा हूँ। पूरी बुल मार्केट निकल गई, मतलब अभी तो एक साइकिल आनी बाकी है, ऑल्ट कॉइन की अभी साइकिल नहीं आई है, लेकिन एक लेवल की, क्योंकि मीम कॉइन ने टेन एक्स कर दिया वहां से, एआई वाले कॉइन्स ने टेन एक्स कर दिया, फंडामेंटल बहुत सारे कॉइन्स ने भी two three x four x कर दिया है, लेकिन उस कॉइन के अंदर पचास परसेंट साठ परसेंट मैक्सिमम इंक्रीमेंट हुआ है। अगर हम उसका बॉटम भी पकड़ लेना तो one x, one x crypto में कुछ भी नहीं होता। मैं आपको बताऊं वन एक्स क्रिप्टो में कुछ भी नहीं होता। अगर वन एक्स कुछ भी होता तो यहां पर वन थाउजेंड डॉलर की टिकट पे करके कोई नहीं आता। बहुत सारे लोगों ने यहां पर फाइव थाउजेंड डॉलर की भी टिकट पे करी है। क्रिप्टो के अंदर अगर two x, three x, four x, five x, ten x वाली सिचुएशन ना बने तो लोग क्या कि स्टॉक के अंदर ही जाएंगे। क्रिप्टो के अंदर ही लोग इसलिए आते हैं कि भाई यहाँ पर हम एक लॉन्ग टर्म का प्लान लेके चल रहे हैं, हम न्यू टेक्नोलॉजी के अंदर आए हैं और यहाँ पर अच्छा खासा पैसा बनेगा। मार्केट के अंदर बहुत सारे प्रोजेक्ट से मैंने बात करी। अब मार्केट के अंदर जो गैप आया, जैसे मैंने बताया आपको बहुत सारे सिंगापुर के अंदर मैंने क्या बताया आपको कि भाई ये जो प्रोजेक्ट फंडामेंटल है, अच्छे प्रोजेक्ट हैं, लॉन्ग टर्म के लिए अभी भी अच्छे हैं, लेकिन होता क्या है प्रोजेक्ट के अंदर आज के टाइम में, अ, मैं आपको बताऊं कि, अ, जब मैंने अपना करियर स्टार्ट किया था टेक्नोलॉजी के अंदर, तो होता क्या था, हम दो साल तो एटलीस्ट किसी कंपनी में काम करते थे। मतलब हमारे टाइम पे ये होता था कि दो साल तो भाई किसी कंपनी में काम करना है, अगर हम इस कंपनी को छोड़ के जाएंगे तीसरी कंपनी में तो वो बोलेंगे भाई आपने इतनी जल्दी छोड़ दिया इस, तो ये आपको निकाला होगा हंड्रेड परसेंट, यानी कि आप वहीं आपने छः महीने बाद छोड़ दिया तो भाई यहाँ आप कैसे, तो ऐसे बहुत सारे सवाल होते थे। लेकिन आज के टाइम में भाई कोई दीन धर्म नहीं है। प्रोजेक्ट फाउंडर आज छः महीने पहले ये प्रोजेक्ट बनाया, उसकी टीम जो मेन सीटीओ है, मेन डेवलपर है, वो आज यहाँ पर काम कर रहे हैं, कल को हो सकता है वो दूसरे प्रोजेक्ट के अंदर चले जाए। अब सोचो एक कंपनी के अंदर क्या होता है कि एक टेक डिपार्टमेंट है, एक मार्केटिंग डिपार्टमेंट है, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट है। टेक डिपार्टमेंट के मेन बंदे अगर जाके दूसरे प्रोजेक्ट को ज्वाइन कर लेते हैं, उनको पहले ही पता रहता है भाई वहाँ क्या बिल्ड किया था। जैसे मेरे, मेरा smartviewai.com है, वहाँ बहुत सारे डेवलपर काम कर रहे हैं, लेकिन अगर मेरी टीम आधी टीम ज्वाइन कर लेती है एक और मेरे किसी कॉम्पिटिटर के साथ में, कोई भी इन्फ्लुएंसर उसके साथ में, वो भी सिमिलर प्रोडक्ट बना रहा है, तो उसे 80% तो जो हमने यहाँ पर नॉलेज दी, जो सारी चीज़ें उसके साथ में डिस्कस हुई, तो वो आइडिया वहाँ पर एक लेवल के ऊपर शेयर हो जाएगा।
हो सकता है वो उससे जो कमी हुई हमारे में, हो सकता है वो उससे बेटर बनाए और चीज़ें अच्छी बना ले। तो सेम ऐसा ही यहाँ पर क्या कि जो मैंने सिंगापुर के अंदर बताया था वो चीज़ हुई। अब यहाँ पर कुछ और ही हो रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है, जो हम बात कर रहे हैं ऑल्ट सीजन की, ऑल्ट सीजन की, तो मैं आपको बता दूं कि ऑल्ट सीजन जैसे हमने पहले देखे थे वैसे ऑल्ट सीजन देखने को नहीं मिलेंगे। अब की बार मिलेंगे ट्रेंड वाले ऑल्ट सीजन। एक बार एआई वाले कॉइन पंप हो रहे हैं, एक बार वेब थ्री वाले कॉइन पंप हो रहे हैं, एक बार मीम टोकन का पंप हो रहे हैं, ऐसे सीजन आएगा, ऐसा नहीं आएगा यहाँ पर। और जो पुराने प्रोजेक्ट्स हैं उनके अंदर बहुत ही सिलेक्टेड, जैसे इथेरियम है, इथेरियम भाई देखो विटालिक जी कुछ ना कुछ करते हैं, करते रहते हैं। बहुत सारे प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिनके फाउंडर उनके अपने प्रोजेक्ट के बारे में बात ही नहीं कर रहे। नाम नहीं लूंगा मैं, एक इंडियन प्रोजेक्ट ही देख लो, दो इंडियन प्रोजेक्ट ही देख लो, तीन प्रोजेक्ट उठा लो। आपने लास्ट टाइम कब देखा था कि वो अपने कॉइन के बारे में ये कह रहे हैं भाई इसके अंदर ये बिल्ड कर दिया, हमें ये चेंज लेके आ रहे हैं, ये चीज़ें हुई हैं। और कहाँ आपको Token2049 इवेंट के अंदर वहां पर उनकी प्रेजेंस दिखी, वहां पर वो दिखे आपको, वहां पर उनका स्टॉल दिखा, वहां पर लोगो दिखा, वहां पर बैनर दिखा। क्योंकि जब प्रोजेक्ट फाउंडर ही अपने आप को प्रमोट नहीं करेगा, जैसे आपने देखा होगा मैं smartviewai.com की टी शर्ट भाई मैं खुद से पहनता हूँ, भाई प्राउडली पहनता हूँ कि भाई हाँ ठीक है, क्योंकि जब हम अपना प्रोजेक्ट खुद से प्रमोट करने में हमें शर्म लग रही है तो डेफिनेटली क्या है कि हमारा फोकस उसके ऊपर नहीं है और हम और कहीं इन्वॉल्व हो चुके हैं। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को यहाँ पर मिली। सिस्टम नहीं है, एक्सेल बनाऊंगा पूरी, कॉइन की भी बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं मोटा मोटा आपको सारा इंसाइट दे देता हूँ यहाँ का। अब जो यहाँ पर मेरा इवेंट अटेंड करने का या और लोगों का इवेंट करने का, अटेंड करने का सबसे बड़ा जो मेजर पर्पस होता है वो ये होता है कि भाई हम ग्राउंड लेवल पर बात कर सकें। प्रोजेक्ट सीईओ कोई ट्विटर के ऊपर नहीं लिखेगा, स्क्रीनशॉट लेके कोई भी डाल देगा। जब आप सामने बैठे होते हो, आपका चाहे वाइन हो, चाहे आपका कोल्ड ड्रिंक हो, ड्रिंक हो, कुछ भी हो, खाना हो, फूड हो, जिस पर भी आपका क्या है कि आपकी एक चर्चा चल रही है और आप घुल मिल के आराम से बहुत सारी चीज़ें निकाल लेते हो। जब आप प्रोजेक्ट फाउंडर से एक बार मिल रहे हो, दो बार मिल रहे हो, तीन बार मिल रहे हो, आपका वो फेस देख रहा है यार ये बंदा तो हर इवेंट में रहता है, ये तो हर जगह मिलता है। तो होता क्या है कि आपकी ट्यूनिंग बनती है और आप सीधे कनेक्ट कर पाते हो उनके डेवलपर से, क्योंकि डेवलपर भी तो आया हुआ है, बैकएंड में तो वही काम कर रहा है ना, उसको तो अपडेट पता ही है ना सारी। आप उसके कनेक्ट कर पाते हो सीटीओ से लेके, सीईओ से लेके, एमडी से लेके और बहुत बड़ी पोजीशन तक नहीं तो एक ग्राउंड लेवल के उसके एम्प्लॉय तक कनेक्ट कर पाते हो। जब आप एम्प्लॉय से कनेक्ट करते हो, क्योंकि एम्प्लॉय जनरली क्या होता है, एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, जैसे एक 5 स्टार होटल है, 5 स्टार में उसके सीईओ एमडी वो सब रुक रहे होंगे, लेकिन हो सकता है उसकी टीम के पास में इतना बजट ना हो, क्योंकि जनरली क्या है एम्प्लॉय को एक लिमिटेड बजट होता है, तो वो 4 स्टार 3 स्टार में मिल रहा हो, रुक रहा हो, वहाँ आपको बहुत लोग मिल जाएंगे, उनसे आप पूछो भाई किस प्रोजेक्ट में, अच्छा भाई इसमें क्या अपडेट आ रहा है, क्या चीज़ आ रही है, वो बताएगा भाई पार्टनरशिप हमारा ऐसा प्लान चल रहा है, हम ब्रिज बना रहे हैं, हम ये चीज़ बना रहे हैं। तो आपको बहुत सारी चीज़ें प्री इन्फॉर्मेशन आपको पता होती है। यही चीज़ होती है ग्राउंड लेवल पर जाके चीज़ों को निकाल के लाना। बहुत सारी चीज़ें ऐसी निकाल के लाई।
इंडिया के अंदर क्या चल रहा है भाई, इंडिया के अंदर क्या चल रहा है कौन सबसे ज़्यादा जानता है? वो जानते हैं इंडियन एक्सचेंजेस या जो रेगुलेशन के ऊपर बात कर रहे हैं, एफ आई ओ, ये सब जानते हैं। कॉइन डी सी एक्स के सी ई ओ के साथ में हमने काफ़ी देर डिस्कस किया, काफ़ी चीज़ें जानने की कोशिश करी, इनफैक्ट काफ़ी टाइम हमने उनके साथ में गोल्फ प्ले किया, बहुत कुछ इंसाइट मिले उनसे। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हमें चीज़ें जानने के लिए भाई खुद कांटेक्ट करना पड़ता है, खुद बात करनी पड़ती है, डिस्कस करने पड़ते हैं, और ऐसा नहीं है कोई आके कोई हमें वहाँ से आके बताएगा, हमें खुद कांटेक्ट करने पड़ते हैं। बहुत कुछ कॉन्टैक्ट हुआ, बहुत सारे इन्फ्लुएंसर के साथ में मीटअप हुआ। भाई आप किस तरह के प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हो, किस तरह के ऊपर आप प्रमोट कर रहे हो, कहाँ से आपका डिस्कशन चल रहा है, क्या सारी चीज़ें हैं और आपके व्यू क्या है। इंटरनेशनल इन्फ्लुएंसर से बहुत सारी बातें हुई। तो ये जो पूरा डिस्कशन था, मतलब आप देखो ना, पूरा इतना बड़ा इवेंट नहीं होता जिसके अंदर 300 साइड इवेंट थे। हर होटल के अंदर कुछ ना कुछ चल रहा था, कोई ना कोई इवेंट चल रहा था, हर कैफे के अंदर कोई ना कोई मीटअप चल रहा था। जिस भी कॉर्नर पर जा रहे हो, जहां भी जा रहे हो, पूरी दुबई के अंदर क्रिप्टो की बात हो रही थी। आपके साइड रूम वाला है वो बात कर रहा है कि अच्छा भाई मैं थ्री एक्स पे मैंने लॉन्ग किया हुआ है, आवाज़ आ रही है, इधर से बाहर निकल के देख रहे हैं, अरे भाई हाँ जी हाँ, क्या आप कर, क्या करते हो? नो, मैं यहाँ पर क्या कि कोरिया से इन्फ्लुएंसर हूँ। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिली। अब यहाँ पर जो मेरे दिमाग में जो चीज़ें आई, मैं पिछले कई दिन से यही एक ही चीज़ सोच रहा था भाई, जैसे हमने यहाँ पर अपना भी इवेंट किया था, I don't know कितने को पता है, टेलीग्राम के ऊपर बहुत सारे लोग उन्होंने ज्वाइन नहीं किया हुआ। जितने भी यहाँ पर दुबई के लोग थे, जितने ज़्यादा से ज़्यादा आ सकते थे वो हमारी कम्युनिटी में मिले। हमने यहाँ पर क्या कि मिलके एक अपना यॉट पार्टी की, जिसमें हम जो फ्री थी, क्योंकि आपने देखा होगा मैंने जितने भी इवेंट किए हैं आज तक अपनी लाइफ के अंदर, मैंने आज तक किसी इवेंट में एक पैसा किसी से नहीं लिया। अगर मेरी हिम्मत नहीं होती या मैं नहीं कर पाता तो मैं मना कर देता हूँ। उस इवेंट के अंदर बहुत सारे लोगों से ग्राउंड लेवल की इंडिया की प्रॉब्लम पता चली। अगर मैं अपने फॉलोअर को कनेक्ट नहीं कर पाऊंगा, अपने फॉलोअर से अगर मैं ग्राउंड लेवल पर बात नहीं कर पाऊंगा, तो डेफिनेटली क्या है कि मुझे बहुत सारी चीज़ें नहीं पता चलेंगी। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बहुत डिटेल में बताई, उसके ऊपर मेरा एक अलग वीडियो आएगा, आप उसको यूट्यूब पर, ट्विटर के ऊपर ऑलरेडी देख सकते हो, वहाँ पर और, अ, सारे के सारे फोटोग्राफ पड़े हुए हैं। अब यहाँ पर एक Token2049 को लेके मेरी क्या ओपिनियन है मैं वो आपको बता रहा हूँ। जैसे हम इंडियन लोग हैं, मोस्टली मेरी following Indian, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Hindi speaking country से है या जिनके अंदर हिंदी समझते हैं। एक इन्फ्लुएंसर, मैं बहुत ऑनेस्ट बात कर रहा हूँ ये चीज़, एक इन्फ्लुएंसर को भाई कहीं ना कहीं से जुगाड़ मिल जाता है, वो हो सकता है उसका टिकट का अरेंजमेंट हो जाए, उसका हो सकता है होटल का अरेंजमेंट हो जाए, हो सकता है उसको वहाँ जाने का कुछ ना कुछ प्रोजेक्ट से कोई प्रमोशन मिल जाए। लेकिन एक आम इंसान जो क्रिप्टो का, जिसका $500 का कुल पोर्टफोलियो है, $1000 का पोर्टफोलियो है, $5000 का भी पोर्टफोलियो है, वो $1000 दे के एक इवेंट अटेंड नहीं कर सकता, क्योंकि $1000 is not only the cost, this is only ticket cost. अब फ्लाइट टिकट लेके आता है वो बंदा, आपका उसमें भी पाँच सौ डॉलर तो गए। प्लस में होटल में स्टे करते हो, फॉरेन के होटल ऑब्वियसली क्या है कि एक लेवल की कॉस्ट है, आपका five hundred one thousand dollar उसमें भी गया। टोटल आप देखोगे दो से तीन लाख रुपए, ये आप मिनिमम कंडीशन मान के चलो, दो तीन लाख रुपए। अब दो तीन लाख रुपए अगर कोई अपना जिसका छोटा पोर्टफोलियो है, किसी का पोर्टफोलियो तो आठ लाख का है, सात लाख का है, पाँच लाख का है, वो इतना बड़ा पोर्शन एक एजुकेशन के लिए नहीं स्पेंड कर सकता। तो अब उसको तो एजुकेशन, उसको नॉलेज, क्योंकि इवेंट के अंदर बहुत कुछ डिस्कस होता है, बहुत कुछ नेटवर्किंग होती है, बहुत सारी नॉलेज शेयर होती है और बहुत सारे बड़े-बड़े स्पीकर्स आते हैं, वो बहुत सारी चीज़ें बताते हैं, बहुत सारी चीज़ों के बारे में वो लॉन्च भी होती हैं बहुत सारी चीज़ें। तो यहाँ पर बन जाता है गैप, एक एजुकेशनल गैप। और इसीलिए क्या कि एक लेवल के ऊपर हमारी कम्युनिटी पीछे होती जा रही है और ये शुरू से होता आया है। तो हमारे यहाँ चीज़ों को आने में थोड़ा टाइम लगता है और यही रीज़न है जो हमारे जो लीडर है वेब थ्री नहीं समझ पा रहे, ए आई नहीं समझ पा रहे, वो क्रिप्टो नहीं समझ पा रहे, क्योंकि बहुत बड़ा गैप बनता हुआ जा रहा है। इसको दूर करने के लिए भाई ऑब्वियसली क्या है, सारा कुछ मैं नहीं कर सकता, बट मैंने एक छोटा सा प्लान किया है आने वाले टाइम के अंदर ग्राउंड लेवल के ऊपर। जैसे अभी हमने जब ये चीज़ मुझे समझ आई तो हमने नेक्स्ट डे मीटअप अनाउंस किया, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स के अनाउंसमेंट के बाद में भी लगभग हंड्रेड के आसपास लोग वहां पर पहुंच गए। जस्ट थिंक कि जैसे Token2049 एक महीने पहले, छह महीने पहले, सात महीने पहले हाइप क्रिएट करता है, अगर हमने एक वीक पहले भी क्रिएट कर दिया और उसका टिकट का चार्ज रख दिया सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ भाई फूड का आप चार्ज मान लो, इवेंट का वेन्यू का मान लो, हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, आदमी खुशी खुशी लेके जाएगा, दस चीज़ लर्न करके जाएगा और उसे किसी भी कंट्री जाना नहीं पड़ेगा इवेंट अटेंड करने के लिए। तो इसके ऊपर आप कमेंट करके बताना भाई कैसे हम इस चीज़ को मैनेज कर सकते हैं, क्योंकि मैं, मैंने काफ़ी इवेंट इंडिया के अंदर करे हैं, काफ़ी मलेशिया के अंदर, सिंगापुर के अंदर, दुबई के अंदर। ये मेरा पहला इवेंट था दुबई के अंदर, जब इवेंट क्या मतलब मीटअप था। आने वाले टाइम के अंदर हम कॉस्ट इफेक्टिव एजुकेशनल सीरीज कैसे स्टार्ट कर सकते हैं ग्राउंड लेवल वाली। ऑनलाइन वाली तो smartviewai के ऊपर चल रही है, मैं ऑफलाइन की बात कर रहा हूँ, जिससे हम लोगों से कनेक्ट कर सकें, उनकी प्रॉब्लम को समझ सकें और आपस में, क्योंकि हो सकता है कि मैं वहां पर कोई नॉलेज नहीं शेयर कर रहा, लेकिन वहां पर बीस लोग और भी आए हुए हैं जिन्होंने क्रिप्टो के अंदर बहुत कुछ बनाया हुआ है, बहुत कुछ बिल्ड किया हुआ है, उनका पोर्टफोलियो बहुत अच्छे लेवल के ऊपर है, तो उनसे वो पर्सन इंटरेक्ट कर रहे हैं जो बिल्कुल बिगिनर है, तो उनको भी नॉलेज शेयर हो रही है। जब हम इस लेवल की चीज़ों को हम बिल्डअप करेंगे तो मुझे लगता है कि हमें कोई भी यहाँ पर आगे जाने से रोक नहीं सकता। बहुत सारे इंडियन आए हैं, बहुत कुछ लेके आए हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट बिल्ड कर रहे हैं। मैं देखता हूँ यार इतनी पोटेंशियल है, लेकिन कहीं ना कहीं गैप यहाँ पर बन जा रहा है। इस गैप को दूर करने के लिए भाई ग्राउंड लेवल पे हमें काम करना पड़ेगा। इंडिया के अंदर ग्राउंड लेवल की बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये सारे इवेंट कहाँ हो रहे हैं, दुबई हो रहा है, सिंगापुर हो रहा है, हांगकांग के अंदर हो रहा है। रेगुलेशन वाइज कह लो या कैसे भी कह लो, इंडिया के अंदर भाई ये सारी चीज़ें बहुत लैकिंग है।
पूरा पूरा वर्ल्ड यहाँ पर है, पूरा पूरा वर्ल्ड के अंदर जितने भी क्रिप्टो इन्फ्लुएंसर हैं वो लगभग यहाँ पर हैं, लगभग सिंगापुर के अंदर होते हैं, लगभग हांगकांग के अंदर होते हैं, लगभग पेरिस के अंदर होते हैं। बट यहाँ अगर हम अपने यहाँ देखें तो वो चीज़ नहीं हो पाती। तो इस चीज़ को यहाँ पर गैप देखो, हम कमी निकालते रहेंगे, ऐसा नहीं हुआ वैसा नहीं हुआ, तो एक अलग चीज़ है। लेकिन हम अगर खुद से नहीं सोचेंगे, कल हमारा जो इवेंट हुआ उसके अंदर क्या हुआ, हमारी जो एक्सपेक्टेशन थी वो कम थी, लोग ज़्यादा आ गए, खाना कम पड़ गया। भाई हमने ट्राई किया, गलती हुई, उस गलती से सीखा कि आने वाले टाइम के अंदर और दो दिन पहले इंतजाम करेंगे। बट हमारे पास में दो ही ऑप्शन थे, एक तो भाई बिल्कुल ना करें, कुछ नहीं करते तो कुछ फीडबैक भी नहीं मिलता, लेकिन कुछ किया तो भले ही उसमें कमी रहेगी, लेकिन वो कमी इंप्रूव की जा सकती है। हो सकता है हमारी जो टाइमिंग है वो थोड़ी मिसमैच हुई हो, बहुत सारी चीज़ें गलत हो जाती हैं, बट हम यहाँ पर चैलेंज लेते हैं, उस चैलेंज का अगर हम 90% भी 80% भी सक्सेस हो जाते हैं तो एनफ है, अपने आप को क्या चाहिए। अब मैं थोड़ा सा प्रोजेक्ट वाइज बात करूं, मार्केट के अंदर बहुत डिजास्टर चेंज करने वाला हूं अपने पोर्टफोलियो के अंदर, क्योंकि जो चीज़ें हैं वो डिफरेंट हो गई हैं। एक ज़माना था भाई हम बिटकॉइन के बाद में लाइट कॉइन होल्ड कर लो, बिटकॉइन कैश होल्ड कर लो, रिपल होल्ड कर लो, ये होल्ड कर लो, <coughs> वो होल्ड कर लो। अब वो टाइम नहीं रहा है। मार्केट के अंदर लोग लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाले प्रोजेक्ट के अंदर जाना पसंद करते हैं, क्योंकि बीइंग ए टेक बैकग्राउंड और डेवलपर, एक टाइम मैं विंडो एप्लीकेशन के ऊपर काम करता था, बहुत डिमांड थी, लेकिन पता चल गया भाई आने वाला टाइम ऐसा है कि लोग क्रोम पे सर्च करेंगे, लोग ब्राउजर पे सर्च करेंगे, वेब पे जाना पड़ेगा और इंस्टॉलेशन नेक्स्ट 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 वाला ज़माना जाने वाला है। हर कुछ क्या है कि ब्राउजर पे जाना है। मैंने वेब टू में आया, मीन्स लाइक कि web based application, A S P dot net, M V C architecture, Angular, React, इनके ऊपर काम स्टार्ट किया। फिर जब देखा भाई आने वाला फ्यूचर वेब थ्री का है तो वेब थ्री की तरफ थोड़ा गया। तो हमें क्या है ना, टाइम के हिसाब से चीज़ों को चेंज करना पड़ता है, और चेंज नहीं करेंगे तो ऐसा होगा, आपने देखा होगा, मैं बहुत छोटी सी बात कर रहा हूँ, मेरे पास में दो ग्राफिक्स डिजाइनर थे, अभी दो ग्राफिक डिजाइनर की जगह सिर्फ कैनवा पे काम हो रहा है। उनके लिए मुझे अलग से लैपटॉप, अलग से ग्राफिक्स वाली चीज़ें उनको देनी पड़ती थी। आज के टाइम में उनकी जॉब गई है, वो कैनवा से बहुत सारे काम हो रहे हैं। हालांकि कैनवा अभी भी ग्राफिक्स वाली चीज़ों को मैनेज नहीं, मैच नहीं कर सकता, बट मेरा काम हो रहा है। तो आप देखो ना कि ची-, चीज़ें कैसे चेंज हो रही हैं। कंटेंट क्रिएटर की जॉब गई, एआई ने बहुत सारी चीज़ें ख़त्म कर दी। तो ये जो चीज़ें हैं ना बहुत चेंज होने वाली हैं, और इसके अकॉर्डिंग मैंने पूरी की पूरी मैं एक्सेल के ऊपर काम कर रहा हूँ। अभी ऑब्वियसली होटल के अंदर हूँ, यहाँ प्रॉपर सेटअप नहीं है, मेरी आवाज़ आपको प्रॉपर पहुँच पाएगी इस वीडियो में, नहीं पहुँच पाएगी, हो सकता है प्रॉपर नॉइज ना हो, इको हो।
बहुत सारी चीज़ें हैं। अगले वीक पूरा एक्सेल लेके बैठूंगा, किस तरह के प्रोजेक्ट में पोर्टफोलियो डाइवर्स कर रहा हूँ, डाइवर्सिफाई कर रहा हूँ, कहाँ डीसीए कर रहा हूँ, कहाँ मैं मूव कर रहा हूँ, किन प्रोजेक्ट को अंदर मैं सेल कर रहा हूँ, भाई सारा कुछ। जैसे मैं एसआईपी के अंदर बात कर रहा था, जब मैं एसआईपी के लोग आज डीसी की एसआईपी की बात कर रहे हैं 2021 के अंदर, 2022 के अंदर, 2023 के अंदर, हम 2019-18 में काम कर चुके थे। लोग आज एपीआई इंटीग्रेशन की बात कर रहे हैं, लोग आज पोर्टफोलियो ट्रैकर की बात कर रहे हैं, लोग आज माइनिंग की बात कर रहे हैं कि भाई रिवॉर्ड कम हो जाएंगे, माइनिंग ये कंसेप्ट होता है, हाल्विंग के ऊपर वीडियो बना, बना रहे हैं। 2017 के अंदर मैं माइनिंग छत के ऊपर बना के आपने देखी होगी, किस किसने वीडियो देखी एक बार यस लिख दो, yes I watch mining video, क्योंकि काफी लोगों को हो सकता है अभी पता ना हो। नेहरू प्लेस जा, जाके, क्योंकि मैं ग्राउंड लेवल का आदमी हूँ, देसी आदमी हूँ, देसी तरीके से रहता हूँ, देसी बात करता हूँ और देसी स्टाइल में अपना नमस्कार दोस्तों होता है। नेहरू प्लेस के जा ऊपर जाके, नेहरू प्लेस मार्केट के अंदर जाके ग्राउंड लेवल पे कौन सा ग्राफिक्स कार्ड ले, कौन सा ग्राफिक्स कार्ड अच्छा है, किस शॉप से लें, क्या कॉन्फ़िगरेशन चाहिए, मैं आपके साथ में आज से सात साल पहले वो पूरी रिपोर्टिंग करता था। वो वीडियो यूट्यूब के ऊपर और इधर उधर सोशल मीडिया के ऊपर आपको मिल जाएगी। अगर वो ग्राउंड लेवल का काम नहीं करता तो शायद मुझे माइनिंग मैं कभी कर ही नहीं पाता, और आपने बहुत सारी वीडियो माइनिंग की मेरी देखी होगी। लेकिन पिछले दो साल के अंदर बहुत सारे नए यूजर भी आए, उनको नहीं पता, उनको बैकग्राउंड नहीं पता, उनको हिस्ट्री नहीं पता। तो बहुत सारी हिस्ट्री है, बहुत सारी चीज़ें हैं। मेरी बुक भी है <laughs> B A crypto market millionaire, उसको जाके आप यहाँ पे देख सकते हो, वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। आई थिंक दो सौ रुपये के आसपास की बुक होगी, दो तीन डॉलर कोई किसी के लिए बड़ी बात नहीं है। पूरी स्टोरी मैंने उसके अंदर भी लिखी हुई है। मार्केट के अंदर हमें टाइम के अकॉर्डिंग चेंज होना पड़ेगा गाइस। किसी भी कॉइन से मैं हमेशा कहता हूँ अपनी देसी रंग में, भाई इश्क करो प्यार मत करो। अब बोलोगे भाई ये क्या बवाल है, नहीं समझ में आया। भाई जो सीबीएसई वाले बोर्ड वाले हैं स्टूडेंट हैं, उनको नहीं समझ आएगा। हम यूपी बोर्ड वाले हैं तो राजस्थान बोर्ड वाले हैं, बिहार बोर्ड वाले हैं, हमें सब चीज़ें समझ आती हैं। मतलब एक कॉइन के अंदर फिर मैं बता देता हूँ, नहीं सीबीएसई वाले नाराज हो जाएंगे भाई, please don't take otherwise, it's a part of joke. तो आप देखो जो आपका प्रोजेक्ट है, जैसे मैं देखूँ काफ़ी सारे बोल रहे हैं लाइट कॉइन बहुत अच्छा कॉइन है, और वो लाइट कॉइन ही लेके पड़े हुए हैं, लाइट, लाइट कॉइन ही लेके होल्ड कर रहे हैं। अब लाइट कॉइन से बेटर वाली टेक्नोलॉजी भी आ चुकी है। अगर मैं, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, मैं विंडो के अंदर बहुत अच्छा काम करता था, अगर मैं विंडो ही लेके पड़ा होता था आज के टाइम में नेक्स्ट नेक्स्ट फिनिश वाला टाइम एक लेवल के ऊपर गया। साइबर कैफे चलते थे, विंडो डालने के दो सौ रुपये लेता था हमारे टाइम के ऊपर, आज विंडो करप्ट ही नहीं होती। तो चीज़ों को चेंज करना पड़ेगा और एक जो हमारा हम इमोशनल अटैचमेंट हो जाता है किसी भी कॉइन के साथ में, वो छोड़ना पड़ेगा। चीज़ें इमोशनल वाली चीज़ों से काम नहीं चलता। बस पैसा बनाओ, साइड करो, पैसा बनाओ, दूसरा प्रोजेक्ट में एंटर करो, ट्रेंड के अकॉर्डिंग चलो। कोई आज के टाइम में मैं इंडियन कम्युनिटी में एक चीज़ और देख रहा हूँ जो मैंने नोटिस करी है, लगभग सब एक तरह के ही प्रोजेक्ट के ऊपर पकड़ते हैं और उसी के ऊपर बात करते हैं।
तो वो जो ट्रेंड है वो मुझे फॉरेन के अंदर जो फॉरेन इन्फ्लुएंसर के मुझे प्रोजेक्ट देखे या मैं उनके उनसे बात कर रहा था भाई ये कॉइन से लेके हुए, बोले नहीं वो तो हम बहुत पहले छो-, छोड़ चुके हैं। और उसके साथ में उसकी टीम ने छोड़ दिया, उसके सीटीओ ने छोड़ दिया, भाई उसका टीम तो उस, उस प्रोजेक्ट में काम कर रहा है, वो तो और उसको बेटर बना रहा है, उसके नीचे की टीम वाले ने अपना खुद का प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया। तो ऐसी जब चीज़ें देखने को मिली तो लगा भाई बहुत कुछ चेंज है। तो ये जो चेंज है, ये जो चीज़ें हैं, जो ग्राउंड लेवल की चीज़ें हैं, उससे बहुत सारी चीज़ें मुझे भी सीखने को मिली, बहुत सारे चेंजेस मुझे भी देखने को मिले और मैं भी उसके अकॉर्डिंग अपने पोर्टफोलियो के अंदर चेंज करूंगा। अदरवाइज क्या होगा, मेरा पोर्टफोलियो भी एक दिन आउटडेटेड हो जाएगा। जो मैं पहले रिटर्न कमाता था, जो पहले मैं रिटर्न बनाता था, वो मैं नहीं बना पाऊंगा। हर चीज़ में क्या होता है कि आपको कहीं ना कहीं आपको सीखना पड़ता है किसी ना किसी से। भाई मैं अगर नहीं जाऊंगा ग्राउंड लेवल पर, नहीं मिलूंगा, आप नहीं मिलोगे, हो सकता है कल जितने भी लोग, जितने भी हमारे फॉलोवर आए, सबने कुछ ना कुछ डिस्कस किया, कु-, कुछ ना कुछ हो सकता है मुझसे नहीं सीखा हो और, और किसी से सीखा होगा, क्योंकि जहाँ सौ लोग क्रिप्टो वाले मिलते हैं, जहाँ बात होती है वेब थ्री की, जहाँ बात होती है एआई की, जहाँ बात होती है प्रोजेक्ट्स की, जहाँ बात होती है डीसीए की, जहाँ बात होती है एक अच्छे एक्सचेंज की, कोई खराब एक्सचेंज में फंस गया है, वो बोलेगा भाई मैंने उस पर फंस गया था, मेरा विड्रॉल नहीं दिया, वो तो बहुत घटिया एक्सचेंज है। वो दस लोगों को और पता चल रही है वो चीज़ ग्राउंड लेवल के ऊपर। तो हो सकता है दस लोग वहाँ पर ना जाएं। एक पर्सन का था, उसका डॉज कॉइन थे उसके पास में, और उसके वॉलेट के अंदर कुछ ऐसे प्रोजेक्ट फंसे पड़े थे जहां पर उसको फीस देनी थी इस, और वो फीस उसके पर्टिकुलर वॉलेट में बीएनबी नहीं था, तो वो विड्रॉल नहीं कर पा रहा था। और उसका जो रिटर्न है वो लगभग क्या है कि ट्वेंटी एक्स ऑलरेडी वो कमा चुका है, लेकिन उसको पता ही नहीं है विड्रॉल वो ट्राई कर रहा है। तो जब उसको किसी ने समझाया कि भाई बीएनबी, मैंने नहीं समझाया, मतलब मुझसे पहले ही, क्योंकि हमारे जो फॉलोअर हैं वो ऑलरेडी हर तरह के, के लेवल के हैं, कोई पुराने भी हैं, कोई नए भी हैं, कोई एजुकेटेड भी हैं, कोई बिल्कुल बिगिनर भी हैं। उसने बताया भाई आप इसके अंदर दस डॉलर का बीएनबी डाल दो, हो जाएगा। दस डॉलर का बीएनबी उसने डाला, इमीडिएट विड्रॉल किया, और जो उसकी खुशी थी यार चेहरे पे। तो ये जो चीज़ मिलती है ना भाई, ये चीज़ आपको क्या है कि कहीं सेटिस्फाई नहीं कर सकती। तो हमें इस चीज़ के ऊपर फोकस करना पड़ेगा और चीज़ों को चेंज करना पड़ेगा और उसके हिसाब से काम करना पड़ेगा। मैं एक ही टी शर्ट पहन के वीडियो बनाता था, मेरे बहुत सारे फॉलोअर्स क्या है कि फैशन डिजाइनिंग से लेकर दुनिया भर की इंडस्ट्री में काम करते हैं, उनके सजेशन आते हैं भाई आप ऐसा करो वैसा करो। अभी हेल्थ से लेके मुझे बहुत टिप्स मिल रही है। तो आप देखो अच्छा खासा पेट निकला हुआ है, आने वाले छः महीने के अंदर इसको इम्प्रूव करना पड़ेगा, चीज़ों को इंप्रूव करना पड़ेगा। तो ये सब लर्निंग है। कोई हेल्थ वाला टिप्स देके जा रहा है, कोई कैमरे की टिप्स देके जा रहा है, कोई लाइफ स्टाइल से लेके टिप्स देके जा रहा है, कोई बात कर रहा है भाई आप कम्युनिकेशन स्किल में ये इंप्रूव करो। तो ये सब लर्निंग है, बहुत कुछ सीखा है नॉन स्टॉप। पिछली लग रहा है कि मैंने इस पूरे पूरा जो सात दिन का आठ दिन का जो समरी है उसका काफ़ी पार्ट मैं आपको कंटिन्यू बता रहा हूँ, लेकिन अब एक शॉर्ट में क्लिप आएगी जिसके अंदर मैं बात करूंगा भाई ये पोर्टफोलियो के अंदर मैं डिजास्टर चेंज करने वाला हूँ, ये मेरी सीरीज है और उसके ऊपर मैं बहुत सारा कंटेंट बनाने वाला हूँ, क्योंकि ये चीज़ होंगी ऑफिस से, मैं ऑफिस पहुंचूंगा बहुत जल्दी, आज या कल में सारे इवेंट और ख़त्म हो जाएंगे जो भी बचे हुए हैं, और उसके बाद मैं detail video back to back अपना काम बैक टू वर्क, क्योंकि फिर कोई इवेंट नहीं है दूर दूर तक, जब तक अपने काम अपने नॉर्मल चलेंगे। तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए bye bye, take care, thank you very much. मिलते हैं, like comment, Telegram channel, Twitter के ऊपर फॉलो करके रखो, इंस्टा के ऊपर भी मैं रील बनाने लग गया हूँ, जैसी आप सोच रहे हो वैसी वाली नहीं, कुछ एजुकेशन वाली, तो जल्दी से लाइक कर दो।